हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम jayvirshah है और आप देखना चालू कर चुके हैं Mech Learn to Earn की ये सीरीज़, जिसमें हम आज डिस्कस करने वाले हैं एक ऐसा क्वेश्चन जो बहुत बार पूछा गया है और आईएमपी भी है, डिस्चार्ज थ्रू triangular notch. यहाँ पर एक triangular notch दिखाई गई है, ये रही triangular notch है। नॉच का यूज़ होता है डिस्चार्ज मेजरमेंट के लिए। आप समझ सकते हैं कि जहाँ पर डैम होते हैं, डैम में से कितना पानी बाहर निकलेगा, कभी-कभी बाढ़ आ जाती है तो कैसे पता चलता है कि इतना क्यूसेक पानी बाहर निकला। जो बोलते हैं ना कि इतना क्यूसेक पानी बाहर निकला, उतना क्यूसेक पानी बाहर निकला, तो कैसे पता चलता है? तो वहाँ पर ऐसे नोचिस या weir बनाए जाते हैं, या तो वहाँ पर नोच बनाई जाती है एक छोटी वाली, या फिर वहाँ पर weir बनाया जाता है कंस्ट्रक्शन करके ब्रिक्स को लगाकर। तो ये जो नोचिस और weir होती है वहाँ से हमें डिस्चार्ज मिल सकता है, मगर कैसे, क्या इक्वेशन उसके पीछे वर्क करता है, वो इक्वेशन के बारे में हम आज जानेंगे। वो इक्वेशन को आज हम डिराइव करेंगे। अगर रेक्टेंगुलर, अ, नॉच लगाई होती तो क्या होता, उसका वीडियो यहाँ पर आपको ब्लिंक होगा, आप देख सकते हैं कि रेक्टेंगुलर नॉच में क्या हो रहा है, रेक्टेंगुलर नॉच का इक्वेशन क्या है। अभी हम बात कर रहे हैं triangular notch के बारे में। तो triangular notch के बारे में जब हम बात करते हैं तो हमें ए पॉइंट, ओ पॉइंट और बी पॉइंट को ध्यान में रखना है, क्योंकि इसका इक्वेशन रहेगा सी डी। डिस्चार्ज का इक्वेशन क्या होता है, कंटिन्यूटी इक्वेशन, यानी एरिया इंटू वेलोसिटी। मगर एरिया किसका, एरिया इस स्ट्रिप का, एरिया इस वाली स्ट्रिप का इंटू वेलोसिटी। वेलोसिटी यानी थ्योरेटिकल वेलोसिटी जो होती है under root two G H. Okay, तो अब हम करते हैं एक डिस्चार्ज का इक्वेशन देख लेते हैं। डिस्चार्ज का इक्वेशन है C D into area of the strip into velocity theoretical. अब एरिया ऑफ द स्ट्रिप क्या होगा, एरिया की लेंथ इनटू हाइट। तो लेंथ क्या है, लेंथ यहाँ पर है ए इंटू बी और हाइट क्या है डी एच, इसीलिए लिया गया है area of the strip A B into D H. अब ए बी इक्वल टू क्या होगा, अगर मैं ए सी ले लेता हूँ, बीच में से एक सी पॉइंट ले लेता हूँ, तो ए बी क्या होगा, टू टाइम्स ए सी, वो यहाँ पर लिखा है। आगे बढ़ते हैं, टेन थीटा बाई टू। अब ये देखो यहाँ पर हमने जो ये डायग्राम है, यहाँ का डायग्राम है, उसी डायग्राम को हमने सेपरेटली बना दिया है यहाँ पर, जिसमें अगर ये हाइट एच है और ये हाइट कैपिटल एच है, तो यहाँ पर ये इतनी लेंथ क्या होगी, एच माइनस स्मॉल एच, यानी कि ये पहले स्मॉल एच क्या है, जो फ्री सरफेस ऑफ वाटर है, फ्री सरफेस ऑफ वाटर, वहाँ से लेके स्ट्रिप की लेंथ। और कैपिटल एच क्या है कि जो bottom of the, bottom of the notch है, वहाँ से लेके free height of the free surface, means free surface की हाइट, वो है कैपिटल एच।
ओके, फिर से आगे बढ़ते हैं। अभी यहाँ पर ये इक्वेशन देखिएगा, इसमें से इक्वेशन बनेगा टेन थीटा का इक्वेशन बनेगा, तो ये कौन सा वाला कंपोनेंट है, कोस थीटा वाला, और ये कौन सा वाला कंपोनेंट है, साइन थीटा वाला। तो हमें पता है कि tan theta by two is equal to sine theta by two divided by cos theta by two, यानी A C divided by H minus H. तो ये रहा equation tan theta by two is equal to A C divided by H minus H. तो टेन थीटा बाई टू और H mine H minus H को अगर हम यहाँ पर लेके जाएं तो हमारा ये इक्वेशन बन जाता है। हमें क्यों चाहिए ये इक्वेशन, क्योंकि हमें यहाँ पर अप्लाई करना है ए सी की वैल्यू को। अब हम ए सी की वैल्यू को यहाँ पर ए बी की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए अप्लाई करते हैं, तो इक्वेशन क्या बनेगा, A B is equal to two times H minus H tan theta by two. तो एरिया ऑफ द स्ट्रिप क्या होगा, A B into D H, A B into D H. तो ए बी की वैल्यू ये रही इंटू डी एच, जो हाइट ऑफ द स्ट्रिप है। अब ये वैल्यू कहाँ पर चाहिए, area of the strip discharge find out करने के लिए। डिस्चार्ज मैंने पहले ही बताया, वैसे ही C D into area of the strip into velocity, theoretical velocity. तो एरिया ऑफ द स्ट्रिप क्या है, two times H minus H tan theta by two into D H, और theoretical velocity V square divided by two G. आपको याद होता का काइनेटिक हेड, काइनेटिक हेड होता है V square divided by two G is equal to H. तो वी स्क्वायर होगा टू जी एच, तो वी होगा under root two G H. अब यहाँ पर एच के साथ जो टर्म है उसको साथ में रखते हैं, बाकी के सारे टर्म्स को कांस्टेंट बना के आगे भेज देते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारे टर्म्स जो एच से रिलेट नहीं करते हैं, जैसे कि ए सी डी है, टू है, टेन थीटा बाई टू है और ये टू जी, ये सारे टर्म्स मैंने आगे लगा दिए और बाकी का इंटीग्रेशन में डाल दिया। जो भी टर्म्स बचा है वो एच माइनस एच बचा, ये बचा, ये बचा H minus H, H minus H, फिर बचा डी एच और अंडर रूट एच, उसको मैंने इंटीग्रेशन में डाल दिया। अब इसका इंटीग्रेशन करते हैं, तो पहले इसका ब्रैकेट ओपन करना पड़ेगा। तो ब्रैकेट ओपन किया तो एच सामने आ गया और बाकी बचा under root H into D H. और अगर एच के साथ अंडर रूट एच मल्टीप्लाई होता है तो ये H raise to one by two है और ये एच रेस टू वन है तो होगा H raise to three by two into D H. ये तो ईजी इंटीग्रेशन है। इंटीग्रेशन होगा integration of x into d x यानी x raise to n into d x यानी x raise to n plus one divided by n plus one, यानी यहाँ पर आएगा h raise to three by two divided by three by two, यहाँ पर आएगा h raise to five by two divided by five by two. Zero to h का इंटीग्रेशन है दोनों में। वैल्यू पुटअप करेंगे तो हमें सिंप्लीफाई होकर इक्वेशन ये मिलेगा।
क्या इक्वेशन मिलेगा, H raise to five by two, H raise to five by two, नीचे है थ्री बाई टू, नीचे है फाइव बाई टू। अगर इसको मुझे इंटीग्रेशन में लिखना होता तो टू बाई फाइव लिखता, इसको मुझे इंटीग्रेशन में लिखना होता तो टू बाई थ्री लिखता। नेक्स्ट इक्वेशन में मैं आपको बताता हूँ। यह रहा equation, Q is equal to two C D tan theta by two under root two G, वो तो कांस्टेंट है। नीचे वाला जो टर्म था उसको हमने ऊपर लगा दिया है टू बाई थ्री मल्टीप्लिकेशन में और टू बाई फाइव मल्टीप्लिकेशन में। अब H raise to five by two को भी कॉमन निकाल लेते हैं बाहर, तो यहाँ कॉमन निकाल लिया, अंदर बचा ये two by three and two by five. अब ये टू बाई थ्री और टू बाई फाइव जो बचे हैं उसमें से भी टू को कॉमन निकाल लेते हैं और वो टू को यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देते हैं टू के साथ, तो ये हो गया फोर। बाकी अंदर बचे one by three minus one by five. अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं, फाइव को ऊपर भेजेंगे, five minus three divided by five three ज़ा फिफ्टीन, तो होगा फाइव माइनस थ्री यानी टू। फिर से वो टू, ये जो टू बचा वो टू को ये फोर के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो बना एट, और ये जो फिफ्टीन है उस फिफ्टीन को नीचे ले लिया, eight by fifteen C D, तो C D tan theta by two, तो tan theta by two under root two G, तो under root two G H raise to five by two H raise to five by two. तो हमारा अल्टीमेट इक्वेशन आ चुका है, जो इक्वेशन है ये वाला। ध्यान रखिए रेक्टेंगुलर notch में H raise to three by two होता है और triangular notch में H raise to five by two होता है। जहाँ पर भी mcq क्वेश्चन आते हैं तो मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बता देता हूँ कि जहाँ पर भी mcq क्वेश्चन है, ट्रायंगुलर नहीं लिखा है तो ज़्यादातर एच थ्री बाई टू ही आंसर आएगा, H raise to three by two ही आंसर आएगा। अगर ट्रायंगुलर लिखा हुआ है, अगर राइट एंगल ट्रायंगुलर लिखा हुआ है, डेटा में पूछा गया है, तभी जाके फाइव बाई टू वाला आंसर आएगा। अब अगर triangular notch है, जैसे मैंने बताया triangular notch है, थीटा 90 डिग्री है, तो टेन थीटा बाई टू यानी टेन फोर्टी फाइव सभी को पता है कि वन हो जाएगा। अगर कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज पॉइंट सिक्स है, ज़्यादातर triangular notch में पॉइंट सिक्स का ही कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज रहता है, तो कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज की वैल्यू हम यहाँ पर रखेंगे point six, eight by fifteen तो कांस्टेंट है, tan theta by two one हो जाएगा। अगर राइट एंगल ट्रायंगल है तो अंडर रूट टू जी की वैल्यू मिल जाएगी, जी की वैल्यू नाइन पॉइंट एट वन होती है, तो ये सिर्फ एक अननोन बचेगा, that is H raise to five by two, H raise to five by two ही अननोन बचेगा। तो यहाँ पर मैंने सारी वैल्यू डाल दी है, eight by fifteen C D की जगह पर point six, tan theta by two की जगह पर वन, क्योंकि नाइन्टी डिग्री है angle, two into G nine point eight one और हाइट एच फाइव बाई टू अकेला ही बचा है। यानी इक्वेशन बहुत सिंप्लीफाई होके आ गया हमारे पास कि 1.417 H raise to five by two. यानी कि Triangular notch में आपको अगर Triangular notch में सिर्फ क्या जानना है, Triangular notch में आपको जानना है कि पानी की सरफेस कितनी अप है बॉटम लेवल से, ये हाइट अगर आपको मिल गई इस इक्वेशन में, ये हाइट डाल दो तो आपको आंसर मिल जाएगा कि कितना डिस्चार्ज होता है। So that is the advantage over the rectangular notch के Triangular notch में बहुत आसानी से हमें डिस्चार्ज का रीडिंग मिल जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। आई होप कि आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को Like कर दीजिए और Share भी कीजिए दूसरे स्टूडेंट के साथ, क्योंकि आप ही ऐसे स्टूडेंट हैं जो फोर्थ सेमेस्टर मैकेनिकल में पढ़ते हैं। बहुत कम लोग होते हैं कि जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग और फोर्थ सेमेस्टर में पढ़ते हैं और आप जानते भी हैं उनको, तो उनके साथ Share कीजिए। उनको अगर कुछ लगे कि मुझे कुछ इम्प्रूव करना जैसा है तो आप मुझे डायरेक्टली कमेंट भी कर सकते हैं कि सर इस तरीके से इम्प्रूव कीजिए, तो हम नेक्स्ट वीडियो इस टॉपिक पे मांग चाहते हैं वो भी आप बोल सकते हैं। तो जो भी आप कहेंगे वैसे उसी तरीके से वीडियोस बनेंगे आगे जाके। तब तक के लिए good night, have a nice day.